हेलो फ्रेंड्स, वेलकम। मैं सिद्धांत आपका स्वागत करता हूं Paper Hacker channel में। आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं English Literature first paper का प्रेजेंट इन एब्सेंस जो चैप्टर है उसका दूसरा स्टेंजा। चलिए शुरू करते हैं स्टेंजा पढ़ना। My senses want their outward motion, मेरी जो भावनाएं हैं वो बाहर आना चाहती हैं। Which now within reason doth win, जिन्होंने मेरे अंदर के तर्क को, विचारों को जीत लिया है। Redoubled by her secret notion, और अपने गुप्त विचारों को खुद से दोगुना कर लिया है। Like rich man that take pleasure, एक अमीर व्यक्ति की तरह जो टेक प्लेजर आनंद लेता है। In hiding more than handling treasure, एक ऐसा अमीर व्यक्ति जो सिर्फ अपने रुपयों का आनंद लेता है। इन हाइडिंग मोर, अपने रुपए को छुपाता है और खर्च करना नहीं चाहता। रेफरेंस पढ़ते हैं। These lines have been extracted from Donne's poem Present in Absence. ये जो लाइनें हैं वो प्रेजेंट इन एब्सेंस चैप्टर से ली गई हैं। इसको लिखा है किसने? डॉनीज ने, जॉन डॉनी। ठीक है। This love poem presents the firm conviction of the poet. यह जो लव पोएम है प्रेजेंट्स बताती है the firm conviction. Firm conviction means होता है दृढ़ निश्चय ऑफ द पोएट, पोएट का, कवि का दृढ़ निश्चय बताती है that the lovers need not to fear from separation. जो प्रेम है या जो प्रेमी है उनको नहीं डरना चाहिए फ्रॉम सेपरेशन, अलग होने से। बिकॉज, क्योंकि in fact it is the source of making their love everlasting, क्योंकि यही इनफैक्ट यानी कि यही एक तरीका होता है of making their love everlasting, अपने लव को और ज़्यादा बढ़ाने का। Timely separation can not end their love in any way. समय जो है, थोड़े समय का जो सेपरेशन है, अलगाव है, थोड़े समय के लिए दूर होना किसी भी प्रेम को समाप्त नहीं कर सकता। Explanation. In these lines the poet tells, poet बतलाता है that the show of love and dedication of the lovers is not all.
जो प्यार का दिखावा है या उसके प्रति जो हमारी भावना है वो हमें हर किसी के सामने उजागर नहीं करनी चाहिए। Even if the lovers fail to make an expression of love before the world, जबकि लवर्स जो हैं, प्रेम जो है, कभी-कभी अपने प्रेम को दुनिया के सामने जाहिर करने में सफल नहीं हो पाता। Their love remains immortal, लेकिन फिर भी उनका जो लव है वो आध्यात्मिक रहता है, अमर रहता है। अनडाउटली, निसंदेह, the people may consider it to be the weakness of their love. निसंदेह कुछ लोग जो हैं प्यार को ना जताना अपनी कमजोरी मानते हैं, अपनी कमजोरी समझते हैं। But the true lovers never care for such things, लेकिन जो सच्चे प्रेमी होते हैं, जो सच्चा प्रेम होता है, वो कभी भी ऐसी चीज़ों के बारे में नहीं सोचता। They prefer the fact that, वे यह फैक्ट बात मानते हैं कि love needs no expression, love यानी कि प्रेम को जताने की या सबको दिखाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। But it resides within their heart, यह उनके दिल में ही बढ़ता रहता है। It is better controlled by mind and wisdom, यह दिमाग और मन द्वारा कंट्रोल नियंत्रित होता है। And the secrecy should be maintained, और जो इसका सीक्रेट है वो इसको बचा के रखना चाहिए। It is useful because, यह बहुत उपयोगी है क्योंकि it is a greater source of pleasure, यह आनंद का एक स्रोत है। एंड इनहेंसेस, बढ़ाता है, इट परसिस्टेंटली, और बढ़ाता है लगातार, इसकी क्या बढ़ाता है, गति को बढ़ाता है। ही, ही explains this idea through the image of a rich man. ही यहाँ पर कवि है, कवि जो है वो यह जो तर्क है, यह जो विचार है, वो एक रिच मैन, अमीर व्यक्ति का एग्जाम्पल लेके आपको बताना चाहता है। Who prefers to keep his treasure hidden, जो अपनी संपत्ति जो है छुपा कर रखता है, कौन? अमीर व्यक्ति। And is always happy in his heart only to think about it, और इस धन के बारे में मन ही मन सोचकर खुश रहता है बस। He does not show और यूज इट, वह इसे कभी नहीं दिखाता है और ना ही उपयोग करता है। कौन नहीं करता है? जो रिच मैन है। इन द सेम वे, इसी तरह, if the lovers keep their love within themselves, इसी तरह यदि जो प्रेम भी हैं, प्रेमी भी हैं, वो अपने प्यार को अपने आप तक ही सीमित रखेंगे, it will give them greater pleasure, यह उन्हें अत्यधिक आनंद देगा। इन that case, इस केस में, इस स्थिति में, nobody can object them और हिंडर देयर लव, ना कोई उन पर आपत्ति जता सकता है और ना ही उनके प्रेम में कोई बाधा डाल सकता है। This is a very remarkable stanza that love is not to be revealed. यह बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेंजा है जिसमें यह बताया गया है कि love is not to be revealed, प्रेम को उजागर नहीं होना चाहिए, सबके सामने उजागर नहीं करना चाहिए। The comparison of lovers to the rich man, जो कंपैरिजन तुलना की गई है लवर्स की, प्रेमियों की, रिच मैन से, अमीर व्यक्ति से, and love to treasure is very appealing, और लव प्रेम से लेके धन तक यह बहुत ही आकर्षक है, यानी कि आकर्षक है। तो ये हमारा दूसरा स्टेंजा हो गया इस चैप्टर का। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you.